Namaskar Doston, किसानों के Delhi Chalo march और उन्हें रोकने के लिए तमाम सरकारी प्रयोगों के बीच कोर्ट में इससे जुड़ी दो याचिकाओं पर सुनवाई हुई। पहली याचिका हरियाणा सरकार के खिलाफ दायर की गई थी, जिसमें हरियाणा में Internet पर प्रतिबंध के अलावा रास्तों को बंद करने के हरियाणा सरकार के फैसलों को चुनौती दी गई थी। तो वहीं दूसरी जनहित याचिका प्रदर्शनकारियों के खिलाफ दायर की गई थी। इसमें कहा गया था कि प्रदर्शनकारियों ने अनऑथोराइज तरीके से राज्य और राष्ट्रीय राजमार्गों को ब्लॉक कर दिया है। इसको लेकर पंजाब और haryana high court के active chief justice G S Sandhawalia की डिवीजन बेंच ने इस याचिका पर सुनवाई की। सुनवाई के दौरान उन्होंने कहा, प्रदर्शनकारियों को भारत का नागरिक होने के नाते देश में स्वतंत्र रूप से घूमने का अधिकार है। सरकार ने किससे पूछकर हाईवे बंद कर रखे हैं और जनता को परेशान करने का अधिकार उन्हें किसने दिया? राज्य सरकार का भी कर्तव्य है कि वो अपने नागरिकों की रक्षा करे और ये सुनिश्चित करे कि उन्हें कोई असुविधा ना हो। दोस्तों, इसके बाद हरियाणा सरकार की तरफ से सफाई दी गई है कि किसानों ने प्रदर्शन की अनुमति नहीं ली थी, जिस पर हाईकोर्ट ने कहा है कि किसानों के अपने अधिकार हैं, वो हरियाणा में प्रदर्शन नहीं कर रहे क्योंकि वो सिर्फ हरियाणा से गुजर रहे हैं, रास्ते पर चलना सबका अधिकार है। वहीं हरियाणा सरकार की तरफ से ये भी कहा गया है कि किसानों का आंदोलन शांतिपूर्ण नहीं है। हालांकि पंजाब सरकार ने कहा कि किसानों का आंदोलन शांतिपूर्ण है और वो बिना हथियारों के सिर्फ सरकार से बात करने के लिए दिल्ली जा रहे हैं। हालांकि बाद में उसी हरियाणा सरकार ने कहा कि शांतिपूर्ण विरोध का समर्थन किया जा सकता है, लेकिन यहाँ वो लोग जनता को असुविधा में डाल रहे हैं। इनके पिछले रिकॉर्ड पर भी नजर डालिए तो सब कुछ पता चल जाएगा। जिसके बाद एक्टिव चीफ जस्टिस ने हरियाणा सरकार से पूछ लिया कि आपको कैसे पता कि वो वही लोग हैं जिन्होंने पहले ये आंदोलन किया था। किसी भी स्थिति में बल प्रयोग अंतिम विकल्प होना चाहिए। अब दोस्तों, हरियाणा में तो भारतीय जनता पार्टी की ही सरकार है और वो नहीं चाह रही है कि देश के अन्नदाता सरकार से आंखों में आंखें डालकर सवाल कर सकें, ऐसा लग रहा है। ऐसे में लोग सवाल पूछ रहे हैं कि आखिर उन्होंने किसानों के लिए किया क्या है। अब तक तो सिर्फ किसानों को जुमला ही दिया गया है, शायद इसीलिए उन्हें रोकने के लिए कटीले तार, नुकीले हथियार और आंसू गैस और गोली का प्रयोग किया जा रहा है। वैसे दोस्तों, आप हाई कोर्ट के इस फैसले के बारे में क्या कहते हैं, क्या सोचते हैं, हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। मेरा नाम है फरीन अंसारी। आप रहें स्वस्थ मस्त, बस यही है दुआ हमारी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।